हेलो दोस्तो मेरा नाम अमित है NDT & Quality YouTube चैनल में आपका स्वागत है तो दोस्तो non-destructive testing जो है वो कई सारी manufacturing process पे आप यूज़ कर सकते हैं जैसे कि welding जो manufacturing process है उस पे आप यूज़ करते हैं उसके अलावा casting में आप यूज़ करते हैं rolling product है तो उसमें भी NDT आप कर सकते हैं forging में भी आप NDT कर सकते हैं उसके अलावा extrusion है और heat treatment किया हुआ part है तो उसमें भी NDT होता है उसके अलावा यह मैंने manufacturing stage की बात की उसके अलावा in service में भी NDT होता है इन service मतलब की आपका part जब service में चला जाए तो उसके उपर load आएगा या stress बढ़ेगा तो उसमें भी indication मिल सकता है तो वो time पे भी NDT होता है तो इन सब manufacturing process में आज हम casting related NDT देखने वाले हैं मतलब casting process जो है वो कैसे होता है और उसमें NDT की क्या-क्या requirement रहती है मतलब की कौन-कौन से NDT method जो है वो आप casting में use कर सकते हैं तो आज की इस वीडियो में मैं सबसे पहले casting process जो है वो कैसे होता है वो मैं बताने वाला हूँ उसके बाद आपको उसमें NDT कैसे-कैसे किया जाता है वो बताऊंगा तो यह वीडियो आप कुरा देखे और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए आप हमारा चैनल जो है वो जरूर सबस्क्राइब करें और यह वीडियो भी अपने दोस्तोर कलिक लोगों को शेर करें तो सबसे पहले casting जो process है वो देख लेते हैं तो casting process जो है उसमें use of molten metal usually metal this molten metal is then poured into mold cavity that takes the form of the finish part बराबर तो इसमें दो चीज रहती है पहला जो है आपका molten metal मतलब की molten material बोला जाता है उसको जो material metal जो होता है उसको पिगालने के बाद मतलब की mold करने के बाद जो material मिलता है उसका use किया जाता है और उसको mold बराबर mold जो होता है mostly sand mold ज्यादा use होता है बराबर तो mold में उसको pour किया जाता है तो देखिए यहां पे यह एक type का casting का setup है बराबर तो इसमें यह यहां पे sand लिखा हुआ है यह पूरा का पूरा sand का बना हुआ mold है बराबर इसको mold बोलता है और यहां से आपका molten metal जो है वो pour किया जाता है molten metal pour करने के बाद उसको solidify किया जाता है मतलब कि उसको solidify हो तब तक उसको रखा जाता है और उसके बाद solidification होने के बाद यह जो sand का mold जो है उसको remove किया जाता है और यह आपका part जो है यहाँ पे आपका final part जो है यह आपको मिल जाएगा बराबर यह holocasting है तो ऐसे गर के आपको final casting जो है वो मिलेगा बराबर यह आपका runner और riser दिया हुआ है बराबर तो राइजर जो है उसका यूज यह है कि यहां पे material जो है यह पूरा फिल हुआ है कि नहीं यहां से आप पता चल जाएगा runner जो है तो runner through आपका molten metal जो है वो pass होता है और finally वो gate में जाएगा और gate through आपके यह part जो है final जो आपका part जो बनने वाला है वहां पे आपका molten metal पोर होगा और यह इतना जो portion है यहां से यह portion बराबर यह बाहर का जो portion है बराबर उसको भी बाद में grinding या cutting करके निकाला जाता है तो final जो आपका part है वो यह part है वराबर यह आपका part casting वाला part है और यह बीच में core जो लगाया हुआ है वराबर यह hollow part के लिए core लगाया हुआ होता है उसको भी बाद में निकाला जाता है तो यह type से पुरा casting का process रहता है यह मैंने hollow casting का figure दिखाया है ऐसा solid casting भी आप बना सकते हैं तो यह इसमें दो चीज रहेगा पहला molten material है और दूसरा mold है the molten material then cools with heat generally being extracted via the mold until it solidifies into the desired shape बराबर तो molten metal आप pour करते हैं उसको cool होने देना पड़ता है मतलब कि solidify होने देना पड़ता है और उसके बाद इसमें जो mold रहता है उसके through आपका heat जो है वो dissipate होगा मतलब कि extract होगा और finally part जो है वो under molten metal जो है वो solidify होगा और आपको जो part चाहिए उसका desired shape जो है आपको मिल जाएगा तो इस तरह से पुरा casting process किया जाता है तो यहाँ पे आपका basic setup हमने देख लिया उसके बाद it is basic method of producing shape casting of all kind of material in sizes from a fraction of an ounce up to many tons are used directly with or without further shape processing for many items of manufacturing तो यह आपका basic setup है और इसमें ounce मतलब की बहुत छोटा quantity से लेके tons of quantity का आप casting बना सकते हैं मतलब की casting बहुत बड़े-बड़े size का भी casting बनाया जाता है और इसमें आपको जैसा shape final shape चाहिए वैसा कई बार नहीं मिलेगा और कई बार final shape भी आपको मिल सकता है बड़ाबर अगर आपको final shape नहीं मिलता है तो बाद में further processing इसका किया जाता है मतलब की machining है grinding है बड़ाबर यह cutting किया जाता है और final shape है आपको मिल जाएगा even those material considered to be wrought start out as a cast ingots before deformation work in the solid state puts them into their final condition बड़ाबर तो material आपका wrought state में पहले starting में है बड़ाबर और last में आपका casting ingot मिलेगा ऐसा भी process आप कर सकते हैं बड़ाबर तो deformation से पहले उसका casting किया जाता है और बाद में उसको casting के बाद solid state में आपको मिलेगा पर अबर final condition जो है वो solid state में आपको मिल जाएगा वास्ट मेजोरिटी ओप casting from a turn a stand of are made from a cast iron relatively small number of these are subjected to entity तो इसमें जो molten metal जो हम pour करते हैं वो mostly cast iron का material रहता है और उसको mold मतलब की molten करके उसको पिगाल के finally casting में mold में हम pour करते हैं और ये जो है इसमें entity जो है वो कम use होता है और इसमें जो जो भी use होता है वो हम देखने वाला है इसमें तो सबसे पहले peniton or magnetic particle testing may be in order for surface examination radiographic or ultrasonic testing may be needed to detect internal risk communities regardless of the material or type of casting तो peniton या magnetic particle testing आप कर सकते हैं surface examination के लिए पर उसके लिए आपका surface जो है उसको आपको पहले smooth करना पड़ेगा क्योंकि casting में जो mostly sand casting में जो आपको पार्ट मिलता है वो उसका surface जो है वो rough रहता है तो उसमें peniton या magnetic particle directly possible नहीं है तो उसको आपको smooth करना पड़ेगा चाहिए आप machining करो या grinding करो उसके अलावा radiographic और ultrasonic testing भी आप कर सकते हैं तो उसमें आपको internal risk community जो होगा वो मिल जाएगा उसके बाद radiography का दिया हुआ है यहां पर बरावर उसके बाद radiography is the most widely used method for casting examination it can be difficult to accomplish complete coverage of complex casting image evaluation is usually by comparison to standard reference images for various type of discontinuity तो radiography है वो ज्यादा तर use होता है बरावर क्योंकि इसमें आपको internal image पुड़ा casting का मिल जाएगा और इसमें एक drawback है कि complex casting है बरावर मतलब की shape है उसका irregular है तो इसमें complete coverage आपको नहीं मिलेगा उसके अलावा इसमें इसमें जो image evaluation है बरावर उसके लिए आपको standard reference images का भी use करना पड़ेगा तो कि radiography में बहुत सारा indication आपको मिलता है बरावर building में आपको पता होगा कि total मिला कर 10 या 15 indication जो है वो ज्यादा मिलता है पर casting की बात करें तो radiography में 60 से 70 टाइप का indication मिलता है तो इसके लिए आपको कई बार reference standard का भी use करना पड़ता है उसके बाद ultrasonic techniques are difficult to use with some casting because of noise created by grain structure rough surfaces of many casting also can produce problem in transducer coupling but ultrasonic testing is used extensively in the examination of critical coolant passages in turbine engine blades to measure thickness बरावर तो UT techniques जो है उसमें आपको पता हो दो कि grain structure आपका पार्ट का ज्यादा है मलब कि large grain structure वाला part है तो उसमें UT में scattering ज्यादा आता है तो उसमें UT आप नहीं कर सकते और casting जो process है उसमें mostly large grain structure produce होता है तो उसके कारण आप इसमें UT जो है वह difficult है वर्यवर पर ऐसा नहीं कर सकते वह casting का पार्ट के उपर depend है तो कई बार इसमें आप surface जो है rough नहीं है solid surface है मतलब की smooth surface है तो आप कर भी सकते है UT के अलावा टांस्ट्यूसर जो है उसका coupling में भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा मतलब जो आप कप्ला कप्लांट यूज करते हैं अगर बहुत rough surface है तो उसमें कप्लांट जो है वह आपको ज्यादा विसकोसिटी वाला कप्लांट यूज करना पड़ेगा उसके अलावा UT का यूज करके आप thickness measurement भी कर सकते हैं मरावर तो इसमें एक example दिया हुआ है कि आप टर्बाइन का जो एंजिन है बरावर उसका उसमें जो blade रहता है उसका thickness measurement के लिए आप UT यूज कर सकते हैं तो यह जो टर्बाइन एंजिन blades जो है वो casting का बना हुआ होता है उसके अलावा electromagnetic testing में AD करन जो technique है और permanent method है sorry peniton method है बरावर यह सब यूज कर सकते हैं तो AD current and peniton method are also used to detect leading and trailing age crack before and during service of the turbine blade neutron radiography is sometimes used to detect residue waste in internal passages of turbine blade and other parts made by lost wax casting process तो इसमें तीन process दिया है turbine blade का आपको एंडिटी करना है वरावर जो casting part है turbine blade तो उसका आपको एंडिटी करना है तो AD current आप यूज कर सकते हैं peniton method भी यूज कर सकते हैं तो इससे आपको age crack जो है वो मिल जाएगा मतलब की almost surface के उपर age के उपर crack है तो आपको मिल जाएगा उसके अलावा यह जो दोनों method आप service life में भी यूज कर सकते हैं उसके बाद neutron radiography technique है उसका भी आप यूज करके इसमें एंडिटी कर सकते हैं तो Newton radiography technique क्या है यह मैं अलग से एक वीडियो बना दूँगा और अभी के लिए आप इसका जो short form है इसका NR करके method है Newton radiography method ऐसा बोला जाता है तो इसका यूज करके आप residue waste है वरावर अगर आपका part में मतलब की turbine blade में residue waste है या पैसेज इंटर्नल पैसेज में residue waste है तो आप NR का यूज कर सकते हैं उसके अलबा लॉस्ट वेक्स कास्टिंग प्रोसेस है वरावर तो उसमें भी आप वो कास्टिंग से बना हुआ पार्ट है तो उसमें भी आप neutron radiography का यूज कर सकते हैं तो यह सब प्रोसेस जो है वरावर मतलब रेडियोग्राफी पैनिटन अल्ट्रासोनिक magnetic particle इसका सबका यूज करके आप कास्टिंग का एंडिटी कर सकते हैं तो आशा करता हूँ आपको वीडियो समझ में आया होगा अगर आपको इसमें कोई doubt है तो मुझे आप comment box में पूर सकते हैं ओके थैंक यू